मनकन कुल का एक महान योद्धा जो काल से भी अपने प्रजा की रक्षा करता है। मांडियार पहाड़ी की ऊंचाइयों से वो बादलों को चीरता है, बाघों को ललकारने की हिम्मत रखता है, हाथियों को वश में करने वाला ऐसा एक वीर है कंगा। साउथ की एक ऐसी अपकमिंग सुपर डुपर फिल्म के टीजर का रिव्यू करना मेरे से रह गया था, मैं भूल गया था, कैसे पता नहीं। मैंने उस फिल्म का टीजर तो देखा था लेकिन उसका रिव्यू ही नहीं किया था। अब जाके जो वो मेरे दिमाग में बात आई, मैंने सारे वीडियोस चेक किए और मैंने देखा कि इसका रिव्यू ही नहीं किया है, जबकि ये एक्टर मेरा फेवरेट एक्टर है। तो मैंने बोला चलो यार तभी नहीं किया, अभी तो कर देते हैं, क्योंकि भाई जेठा भाई ने कहा है
कि सुबह का भूला अगर शाम को वापस घर लौटता है तो लोटा देकर वापस नहीं लौटा देते। हैं?
तो लोटा नहीं देते। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं kanguva फिल्म के बारे में। कहते हैं कि ये फिल्म जो वो बाहुबली से भी बड़ी हिट साबित होने वाली है, क्योंकि ये भी फिल्म बाहुबली की तरह दो पार्ट में आने वाली है। उनकी हर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म है जिन्होंने एक हिस्ट्री क्रिएट की अपने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के मामले में और भी कई चीजों में, वो सारी फिल्में जो वो एक पार्ट में कंप्लीट नहीं हो पाती थी, जिस वजह से सेकेंड पार्ट को भी निकालना जरूरी था। ठीक उसी तरह से kanguva फिल्म को भी जब वो फर्स्ट और सेकेंड पार्ट में रिलीज किया जाएगा। अभी तक फिल्म का ट्रेलर तो आया नहीं, लेकिन फिल्म का टीजर देखने के बाद भाई बॉडी पे गूज बम्स आ गए। फिल्म के मेन लीड एक्टर सूर्या की एक्टिंग और उनकी आंखों की परफॉर्मेंस देखते हुए पता चलता है कि एक एक्टर जो वो अपनी आंखों से भी एक्टिंग कर सकता है। विक्रम मूवी तो आप सबने देखी होगी, लेकिन विक्रम मूवी जो वो सबसे ज्यादा फेमस हुई वो रोलेक्स के कैरेक्टर की वजह से, जो फिल्म के आखिरी कुछ ही समय के लिए आया लेकिन पूरा मार्केट जाम कर दिया। जो वो परफॉर्मेंस था बेस्ट परफॉर्मेंस था, और भाई सूर्या एक बेस्ट एक्टर है, मेरा फेवरेट है। कोई नहीं, उस वक्त अगर रिव्यू नहीं किया है तो आज जो वो इस टीजर का रिव्यू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले बात करते हैं टीजर के बारे में। तो इस टीजर के ऊपर से हमें फिल्म की कहानी क्या होगी ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आता, लेकिन अगर आईएमडीबी की ओर से अगर देखा जाए, उसके साइड पे कुछ ऐसे लिखा हुआ है कि इस फिल्म की कहानी जो वो पास्ट और प्रेजेंट में चलने वाली है, जहां पे पास्ट में एक ऐसा योद्धा होकर गया जिसकी डेथ जो वो किसी डिजीज की वजह से हुई, और यहाँ पे प्रेजेंट में दिशा पटानी, पटनी, पठानी, पटनी, पटनी, दिशा पटनी, एनीवेज दिशा पटनी जो है वो प्रेजेंट में उस योद्धा के मौत की केमिस्ट्री जो है यहाँ पे रिवील करना चाहती है। मैं मेक श्योर नहीं हूं कि फिल्म की कहानी कुछ इसी तरीके से होगी, लेकिन इतना जरूर पता है कि इस फिल्म की कहानी जो वो पास्ट और प्रेजेंट में चलने वाली है। अब kanguva फिल्म के टीजर का रिव्यू करना था, इसलिए मैंने दोबारा से जाके फिल्म का टीजर देखा, तो भाई लोग आज भी वही सेम गूजबम्स आए जो मैंने पहली बार देखा था इस टीजर को। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी जब भी कोई, अ, साउथ की कोई भी फिल्म हो जहां पे उसका टीजर या फिर ट्रेलर रिवील किया, रिलीज किया जाता है, उसे अलग-अलग लैंग्वेज में अलग-अलग चैनल पे जो वो रिलीज किया जाता है, या फिर अलग-अलग वीडियोस में अलग-अलग लैंग्वेज को रिलीज किया जाता है। लेकिन यहाँ पे kanguva के मेकर्स ने एक ही वीडियो में पांच भाषाओं में फिल्म के टीजर को रिलीज किया। यानी कि मुझे तो पहले पता ही नहीं था कि यूट्यूब पे भी ऐसा कोई ऑप्शन है जहां से हम लोग लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इस फिल्म के टीजर को रिलीज करने से पहले kanguva के मेकर्स ने जो एक और वीडियो बनाया जहां पे उन्होंने बताया कि आप इस फिल्म के, अ, टीजर का जो लैंग्वेज है आप वीडियो से भी सिलेक्ट कर सकते हो, जहां पे उस योद्धा के बारे में बताया गया कि वो कितना महान योद्धा था जो अपनी कौम के लिए बड़ी से बड़ी मुसीबत से लड़ता था। उस योद्धा को डिफाइन करने के लिए टीजर में कुछ शब्द कहे गए जो सुनने के बाद पता चलता है कि वो कितना महान योद्धा था। मनकन कुल का एक महान योद्धा जो काल से भी अपने प्रजा की रक्षा करता है। मांडियार पहाड़ी की ऊंचाइयों से वो बादलों को चीरता है, बाघों को ललकारने की हिम्मत रखता है, हाथियों को वश में करने वाला ऐसा एक वीर है कंगा। जिस वर्ड्स में उसको डिफाइन किया गया, भाई मैं तो उसका फैन बन गया। वो एक ऐसा महान योद्धा जिसके आसपास जो वो सिर्फ लाशें गिरी हुई है और वहां पे वो सिर्फ एक ही दिखाई दे रहा है, यानी कि वो इतना बड़ा महान योद्धा है कि उसने जो वो उन सारे लोगों को मार दिया है। फिल्म के टीजर में हमें दिखाया जाता है कि वो एक भाला भी फेंक कर जिसपे आग लगी हुई है वो एक शत्रु के आर पार कर देता है। मैंने इस टीजर को मोबाइल पे देखा, मोबाइल पे देखने के बाद मैं थोड़ा संतुष्ट नहीं हुआ तो मैंने वापस इसको टीवी पे बड़े स्केल पे देखा। तो मैंने ये सोचा कि अगर मैं इस फिल्म को बड़े पर्दे पे देखूंगा तो क्या फील होगा। भाई फिल्म का टीजर देखने के बाद तो मैं फिल्म का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं, फिल्म के ट्रेलर का मैं बड़ी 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 बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं कर रहा हूं। आपने इस फिल्म का टीजर देखा तो आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और देरी से इस फिल्म के टीजर का रिव्यू करने के लिए मैं आपसे क्षमा मांगता हूं, होप सो कि आप मुझे माफ भी कर देंगे। और दूसरी बात, आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।